अध्याय छे और हम जो उसके सह कर्मी हैं ये भी समझाते हैं कि परमेश्वर का अनुग्रह जो तुम पर हुआ व्यर्थ न रहने दो क्योंकि वो तो कहता है कि अपनी प्रसन्ता के समय मैंने तेरी सुन ली और उध्धार के दिन मैंने तेरी सहायता की देखो अभी वो प्रसन्ता का समय है देखो अभी वो उध्धार का दिन है हम किसी बात में ठोकर खाने का कोई भी अवसर नहीं देते कि हमारी सेवा पर कोई धोश ना आए परन्तु हर बात से परमेश्वर के सेवकों की नाई अपने सद गुणों को प्रगट करते हैं बड़े धैर्य से, क्लेशों से, दरिद्रता से, संकटों से, कोड़े खाने से, कैद होने से, हुल्लणों से, परीश्रम से, जाकते रहने से, उपवास करने से पवित्रता से, ग्यान से, धीरत से, क्रिपालुता से, पवित्र आत्मा से, सच्चे प्रेम से, सत्य के वचन से, परमेश्वर की सामर्थ से, थार मिक्ता के हत्यारों से, जो दाहिने बाएं हैं, आदर और निरादर से, दुरनाम और सुनाम से, यद्यपी भर्माने वालूं के ऐसे मालुम होते हैं तो भी सच्चे हैं, अंजानों के सद्रिष्य हैं तो भी प्रसिद्ध हैं, मरते हूँ के ऐसे हैं और देखो जीवित हैं, मार खाने वालों के सद्रिष्य हैं प्रन्तु प्राण से मारे नहीं जाते हैं, शोक करने वालों के समान हैं, प्रन्तु बना देते हैं। ऐसे हैं, जैसे हमारे पास कुछ नहीं, तो भी सब कुछ रखते हैं। ए कुरुंधियों। हमने खुल कर तुमसे बातें की हैं। हमारा हिर्दय, तुम्हारी और खुला हुआ है। तुम्हारे लिए हमारे मन में कुछ सकेती नहीं, पर तुम्हारे ही मनों में सकेती है, अपने लड़के बाले जानकर, मैं तुम से कहता हूँ कि तुम भी उसके बदले में अपना हिर्दय खोल दो. अविश्वासियों के साथ अस्मान जुए में न जुतो, क्योंके धार्मिक्ता और अधर्म का क्या मेल जोल, जियोती और अंधकार की क्या संगती, मसीह का बलियाल के साथ क्या लगाव, विश्वासी के साथ अविश्वासी का क्या नाता, मूरतों के साथ परमेश्वर के मंद जैसा परमेश्वर ने कहा है कि मैं उनमें बसूंगा और उनमें चला फिरा करूंगा और मैं उनका परमेश्वर हूंगा और वे मेरे लोग होंगे। इसलिए प्रभु कहता है कि उनके बीच में से निकलो और अलग रहो और अशुद्ध वस्तु को मत चुब तो मैं तुम्हें ग्रहन करूंगा और तुम्हारा पिता होंगा और तुम मेरे बेटे और बेटियां होंगे। यह सर्व शक्तिमान प्रभु परमेश्वर का वचन है बेटे शक्तिमान प्रभु दक्तिमान प्रभु कि तुम्हें होंगे।